तो दोस्तों आज है संडे और संडे को हम जानते हैं सरकारी जॉब के बारे में। तो देखिए आज कई सरकारी जॉब आए हैं, ठीक ना। तो देखिए ये जो मैं सरकारी जॉब देखता हूँ ये सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम से देखता हूँ, आप भी देख सकते हैं। अगर कोई विद्यार्थी या फिर कोई भी व्यक्ति जो पहली बार जॉब के बारे में पता कर रहा है तो मैं बता दूँ सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम या फिर फ्री जॉब अलर्ट दो चीज़ों से देखा जाता है। देखिए सबसे पहले देखते हैं तो कौन सा पोस्ट आया है भाई, तो ये इंडियन कोस्ट गार्ड यानी कि जो तटरक्षक होते हैं समुद्र के चारों ओर जो साइड साइड में जो सिपाही होते हैं जहाज, वही उसी का फॉर्म आया है। उसमें योग्यताएं क्या चाहिए, कब से फॉर्म होगा। तो देखिए सबसे पहले ये आपका फॉर्म जो भरने की तिथि होगी वो पाँच जनवरी से स्टार्ट होगी और लास्ट आपका उन्नीस जनवरी तक फॉर्म भर पाएंगे, ठीक। दो हज़ार इक्कीस उन्नीस जनवरी शाम के पाँच बजे तक फॉर्म को भर पाएंगे। एडमिट कार्ड मार्च में आएगा और मार्च में ही एग्ज़ाम होगा, ठीक। देखिए फॉर्म के लिए फ़ी कितना लगेगा, जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस उम्मीदवारों को दो सौ पचास रुपये फ़ी लगेंगे और अन्य किसी भी कैटेगरी के उम्मीदवारों को कोई फ़ी नहीं लगेगा, ठीक। अब देखिए उम्र सीमा कितनी है, अठारह से बाईस वर्ष केवल पुरुष वालों के लिए, ठीक, महिला इसमें नहीं जाएंगी। अट्ठारह से बाईस वर्ष केवल पुरुष। एज बिटवीन, देखिए एज एक आठ दो एक आठ उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर के इकतीस सात दो हज़ार तीन के बीच अगर आपका जन्मतिथि है तभी आप इसमें अप्लाई करें, ठीक। एज बिटवीन यहाँ पे दे दिया है, दो प्रकार के हैं, नाविक जीडी के लिए इतना उम्र है, ठीक ना, जीवी जीडी एंड यांत्रिकी, और नाविक डीबी जो है, डीबी यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच होता है, ये टेंथ पास के लिए, ठीक, और ये एक होता है डिप्लोमा के लिए, तभी हम जानेंगे। देखिए डीबी के लिए यानी कि जो डोमेस्टिक ब्रांच होता है वो दसवीं, इसके लिए एज दिया है एक दस दो उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर के तीस नौ दो हज़ार तीन के बीच आपकी उम्र सीमा होनी चाहिए, ठीक। देखिए पोस्ट का हम बात कर लेते हैं तो पोस्ट है हमारा जीडी, नाविक जीडी का पोस्ट दो सौ साठ पोस्टें हैं, नाविक डोमेस्टिक ब्रांच की पचास पोस्टें हैं, यांत्रिकी की अड़तालीस पोस्टें हैं, ठीक। एलिजिबिलिटी क्या है, टेन प्लस टू आपकी होनी चाहिए जीडी के लिए, और आपका मैथ फिजिक्स होना चाहिए, ठीक। और यहाँ पे नाविक जो डोमेस्टिक ब्रांच है उसके लिए आपकी टेंथ पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, और यांत्रिकी जो होती है यानी कि ये किसके लिए, टेंथ क्लास विथ इंजीनियरिंग, यानी कि टेंथ के बाद अगर आप डिप्लोमा किए हैं, ठीक, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें भी कौन कौन trade, electrical trade, mechanical trade और इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड, तीन ही ट्रेड हैं, और एक है टेलीकम्युनिकेशन। इतने ट्रेडों में अगर आप डिप्लोमा किए हैं दसवीं के बाद तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब कैटेगरी यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक। अब हम चलिए सेकेंड जॉब के बारे में चलते हैं। तो हमारी सेकेंड जॉब है indian navy की ओर से, यानी कि भारतीय नौसेना।
देखिए indian navy प्रत्येक वर्ष साल में दो बार वैकेंसी निकालती है, एक दिसंबर महीने में, एक अगस्त या सितंबर महीने में, ठीक। ये सारी चीज़ें मैं आपको बातों बात में जानकारी दे दूंगा। देखिए एप्लीकेशन आपकी है 18 दिसंबर से स्टार्टिंग हो जाएगी, लास्ट डेट आपका रहेगा 31 तारीख, 31/12 तक आप फॉर्म भर सकेंगे, ठीक। और देखिए कोई भी फॉर्म का फी नहीं लिया जाएगा किसी भी कैटेगरी को। क्वालिफिकेशन यहाँ पे क्या चाहिए, एज लिमिट आप देख सकते हैं, पहले क्वालिफिकेशन जान लेते हैं। तो क्वालिफिकेशन ओनली मेल कैंडिडेट यानी कि केवल पुरुष उम्मीदवार, ठीक। बीई बीटेक किए हैं तभी आप जा सकते हैं, बीई बीटेक बैचलर ऑफ, ठीक ना, आप किए हैं बीई बीटेक तभी आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। कोई भी यूनिवर्सिटी हो इंडिया के अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। और देख लीजिए यहाँ पे दो तीन प्रकार के ट्रेड हैं, बीई बीटेक सभी में डिग्री मांगी गई है, मेल कैंडिडेट के लिए है। तो चलिए अब हम चलते हैं। देखिए एक में एमएससी की डिग्री भी मांगी गई है, ठीक। एमएससी डिग्री अगर इसमें आप किए हैं एजुकेशन ब्रांच में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। चलिए हम तीसरे जॉब के बारे में चलते हैं। तो तीसरा जॉब जो S S C C H S L के मतलब आपका डेट को बढ़ा दिया गया है, ठीक, एक्सटेंशन कर दिया गया डेट को बढ़ा के आप यहाँ पे 12/27 तक यहाँ पे जो है आपका एग्ज़ाम होगा और आपको फॉर्म लास्ट 26 दिसंबर कर दिया गया है। 26 दिसंबर तक आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं और पेमेंट 28 दिसंबर तक आप कर सकते हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पे एमपी की बात करें तो एमपी में निकला है एनएचएम, ठीक। मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ, मध्य प्रदेश का है ये वैकेंसी और इसके लिए क्वालिफिकेशन केवल बता दूंगा बीएससी नर्सिंग, ठीक, फीमेल मेल फीमेल दोनों के लिए है और ये ओनली फॉर फीमेल के लिए है। एएनएम लैब टेक्नीशियन का वैकेंसी है, ठीक। तो सारा कुछ आप देख लीजिएगा, मैं बता दे रहा हूँ कैसे आपको चेक करना है। और एक बार चलिए देखिए चेक करने का आइडिया बता रहा हूँ कैसे चेक किया जाता है, ठीक। क्योंकि छोटी-छोटी बातों को आप मोबाइल में ना ही देखें किसी की वीडियो में तो अच्छा होगा। सरकारी रिजल्ट यहाँ पे गूगल में आइएगा, सर्च मारिएगा ऐसा लिख के, ठीक। यहाँ पे जैसे ही पेज ओपन होगा, ये देखिए पेज ओपन हो गया, इसको क्लिक करना है पहले वाले पेज को। उसके बाद यहाँ पे आप सारा कुछ पा जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे S S C C H S L लिखा है, टेन प्लस टू, यहाँ पे जितने भी मतलब अब करंट में होंगे वो सारा का सारा यहाँ पे एक बार शो करेगा। अब देखिए यहाँ से आप देख सकते हैं लेटेस्ट जॉब, इधर साइड में सबसे लास्ट में लेटेस्ट जॉब, यहाँ पे जितने भी वैकेंसी निकलते हैं किसी भी राज्य के हो या फिर सेंट्रल का, सभी कुछ यहाँ पे बताया जाता है। तो आप यहाँ से एक एक करके चेक कर सकते हैं, मैंने बताया किस प्रकार चेक कर सकते हैं, ठीक। और यहाँ से आप नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे S S S C M P का मैं बता दे रहा हूँ, एम पी जो एन एम और मेडिकल विभाग से निकला है, इसका मैं यहाँ पे नीचे आऊँगा, सिंपली नीचे आएंगे, ठीक। यहाँ पे देखिए लिखा है अप्लाइंग ऑनलाइन, यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकते हैं अपने मोबाइल से। डाउनलोड नोटिफिकेशन में जाकर के यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। नोटिफिकेशन को सभी के लिए, स्टाफ के लिए डाउनलोड करेंगे, एनएम के लिए, लैब टेक्नीशियन जिसके लिए डाउनलोड करना है डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ से आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं। जैसे मैं क्लिक कर दिया तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे चला जाऊँगा। देखिए चले गए ना, बस इसी प्रकार आपको जाना है। ये चीज़ हो गई, आप यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो मेरे भरोसे आज या फिर किसी के भी भरोसे नहीं रहना है, खुद से चेक करना है, बड़ी ही सिंपल है, ठीक। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। एडमिट कार्ड की बता दूं तो कोस्ट गार्ड डीबी का एडमिट कार्ड आया है, रेलवे एनटीपीसी एग्जाम सिटी देख सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक। यूपी सी एम एस जो है उसका भी इंटरव्यू का शेड्यूल आ गया है, यहाँ से सारा कुछ देख सकते हैं। यहाँ पे रिजल्ट आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप आंसर की देख सकते हैं किसका किसका आंसर की निकला है। यहाँ से आप सिलेबस देख सकते हैं किस किस चीज़ का सिलेबस दिया है, जैसे एमपी का सिलेबस दिया है, एसएससी दिल्ली पुलिस का सिलेबस दिया है, यूपीएससी सीपीएफ का सिलेबस दिया है, ठीक ना। इस प्रकार बहुत सारी चीज़ों का सिलेबस और एडमिशन यहाँ पे दिया होता है, जो कि कुछ प्रसिद्ध और फेमस यूनिवर्सिटी होते हैं वगैरह, वहाँ पे एडमिशन कब से है वो चीज़ डेट दी होती है, नीट का दिया होता है, आईआईटी का दिया होता है, ठीक। और इम्पोर्टेंट यहाँ पे कुछ दिए होते हैं और यहाँ पे सर्टिफिकेट के कुछ दिए होते हैं, जैसे voter card, PAN card, ID card, Aadhaar card वगैरह, ठीक। अब देखिए ये चीज़ सारा कुछ मैंने बता दिया। अब आपको आप खुद से एक बार चेक कीजिए मोबाइल में, मैं केवल एक टेस्टिंग बता दे रहा था, ठीक ना, आपसे कोई ऐसे ही वीडियो नहीं बता रहा होता, ठीक। केवल एक इन्फॉर्मेशन दे रहा था कि किस प्रकार आप एक जॉब फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि हमारे इंडिया में बहुत से लोग जॉब देखने नहीं सकते हैं यार, आपको मालूम नहीं होगा, ऐसे ऐसे लोग हैं कि जो मोबाइल को अच्छा से यूज करने नहीं सकते हैं, जबकि कॉलेज में पढ़ते हैं विद्यार्थी, कई गांव के ऐसे विद्यार्थी होते हैं, ठीक ना। तो उन तक यह वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।